Hello friends, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आपका जो लेक्चरर का स्क्रीनिंग का एग्ज़ाम है, उसमें एक टॉपिक है समानता के लिए शिक्षा। आप लोग अपने सिलेबस में देखिएगा, जो टीचिंग एप्टीट्यूड का पॉइंट वन है, वहाँ पे दिया हुआ है समानता के लिए शिक्षा। तो इस टॉपिक को थोड़ा सा देख लेते हैं कि ये टॉपिक क्या है। सबसे पहले तो बात करते हैं समानता के लिए शिक्षा, इसका क्या मीनिंग है। तो शिक्षा में समानता यानी कि एजुकेशन में समानता का जो मीनिंग है वो ये है कि जो सारे स्टूडेंट्स हैं, सभी स्टूडेंट्स को मतलब बिना किसी भेदभाव के, बिना किसी भेदभाव से मतलब जाति, वर्ग, प्रदेश, धर्म, लिंग, बिना किसी भेदभाव के उन्हें एजुकेशन के, शिक्षा के समान अवसरों की प्राप्ति हो, यानी कि सारे बच्चे एक समान रूप से शिक्षा को प्राप्त कर सकें। ये समानता के लिए शिक्षा का मीनिंग है। तो ये समानता के लिए शिक्षा का जो टर्म है ये क्यों आया हुआ? क्योंकि कहीं ना कहीं असमानता रही होगी, चाहे वो धार्मिक तौर पे रही हो, चाहे सांस्कृतिक तौर पे, सामाजिक तौर पे, आर्थिक तौर पे। इसी वजह से शिक्षा में कोई भी बच्चा शिक्षा से वंचित ना रह जाए, हर बच्चे को एक रूप से समानता मिल सके, इसलिए जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने कुछ प्रावधान भी बनाए हैं, तो वो क्या क्या है उनको थोड़ा सा देख लेते हैं। तो सबसे पहले है निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा, आर्टिकल 21 है, इसके बारे में पूरी वीडियो बना चुकी हूँ, तो इसको मैं अभी डिटेल में नहीं बताऊंगी, उसको आप लोग वहां से देख सकते हैं। तो इसका मतलब यही है कि सारे बच्चों को कंपलसरी एंड फ्री एजुकेशन मिले, तो इससे ऑब्वियसली शिक्षा में इक्वलिटी आ जाएगी। नेक्स्ट है हमारा अल्पसंख्यकों के लिए शिक्षा। तो इसमें क्या है देखते हैं, जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसके आर्टिकल 30 अनुच्छेद 30 में जो अल्पसंख्यक समूह है उनकी जो मतलब उनको एक राइट दिया गया है कि वो अपने कोई भी शैक्षिक संस्थाओं की स्थापना कर सकते हैं और उनका प्रशासन कर सकते हैं अनुच्छेद 30 के अकॉर्डिंग। तो इससे क्या होगा, अल्पसंख्यक जो समूह है उन पे कोई भी असमानता नहीं रह जाएगी, उनको भी समान अवसर दिए गए हैं कि वो भी अपने शैक्षिक संस्थाओं की स्थापना कर सकते हैं। नेक्स्ट है उसके बाद भाषा संरक्षण। भाषा संरक्षण से रिलेटेड कानून आर्टिकल उनतीस एक ट्वेंटी नाइन वन में दिया गया है। इसके अकॉर्डिंग क्या है, इसके अकॉर्डिंग भारत या भारत में रह रहे किसी भी भाग में कोई भी नागरिकों का समूह जिसकी मतलब अपनी एक अलग कोई भाषा है या अपनी कोई संस्कृति है, वो उस भाषा और उस संस्कृति का संरक्षण कर सकता है आर्टिकल 29 वन के अकॉर्डिंग। एंड इसमें सेकंड है आपका भाषा संरक्षण में आर्टिकल थ्री फिफ्टी बी के अकॉर्डिंग जो भी भाषायिक अल्पसंख्यक हैं उनके लिए विशेष अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान भी इसमें किया गया है। फोर्थ है आपका धर्मनिरपेक्ष शिक्षा। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, हम सब देश है, हम सबको पता है। तो आर्टिकल 25 वन के अकॉर्डिंग इसमें क्या है, सभी नागरिकों को अपनी धार्मिक आस्था, धर्म को बढ़ावा देने का अधिकार है, लेकिन किसी की धार्मिक भावना को आहत नहीं करते हुए। सेकंड है आर्टिकल 21 ए के अकॉर्डिंग कोई भी शैक्षणिक जो संस्थान है उसमें किसी भी प्रकार के धार्मिक उपदेशों को नहीं दिया जाएगा। किसी भी स्कूल में किसी धर्म विशेष से रिलेटेड उपदेश नहीं दिए जाते हैं तो आर्टिकल 28 वन के अकॉर्डिंग ये चीज़ दी हुई है। नेक्स्ट है हमारा स्त्री शिक्षा। स्त्री शिक्षा से प्रावधान है आर्टिकल 50 15 वन के अकॉर्डिंग कॉन्स्टिट्यूशन में कि राज्य जो है किसी नागरिक समूह से केवल लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। यानी वो स्कूल्स या कोई भी शैक्षिक संस्था किसी को ये कह के नहीं बोल सकता कि ये लड़की है तो हम इसको एडमिशन नहीं देंगे, ये लड़का है तो हम इसको एडमिशन नहीं देंगे। यानी किसी के लिंग से रिलेटेड कोई भी भेदभाव उसके साथ नहीं किया जाएगा अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 15 वन। नेक्स्ट है एनसीएफ 2005 इसमें भी सारे बच्चों को शिक्षा के समान अवसर दिए गए हैं, ये कहा गया है। एंड उसके बाद एक पॉइंट आता है, एक टर्म आता है, समावेशी शिक्षा इंक्लूसिव एजुकेशन आप लोग जब सीटेट यूटेट की तैयारी करोगे, तब आपने समावेशी शिक्षा पढ़ा होगा। तो ये समावेशी शिक्षा भी समानता के लिए जो शिक्षा है, उसी से रिलेटेड है, क्योंकि समावेशी शिक्षा में क्या है, समावेश यानी कि जितने भी बच्चे हैं, चाहे वो सामान्य बच्चा हो, दिव्यांग बच्चा हो, या कोई भी इंडिविजुअल डिफरेंसेस है बच्चों में, व्यक्तिगत भिन्नता है तो उन सभी बच्चों को एजुकेशन लेने के समान अवसर मिलने चाहिए। यही समावेशी शिक्षा में भी कहा गया था। तो समानता के लिए शिक्षा, समावेशी शिक्षा दोनों को पढ़ लेना और साथ ही साथ ये जो कानून बताए गए हैं, इससे भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। एंड नेक्स्ट पॉइंट है कि जो एक टीचर है, टीचर को की क्या योगदान होना चाहिए बच्चों में समानता की भावना को बनाए रखने के लिए तो समुदाय भावना को बढ़ाने के लिए टीचर्स को गेम्स का जो है आयोजन कराना चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो खेल होते हैं बच्चों के, गेम्स होते हैं, वहीं पे बच्चा अपने पीयर ग्रुप में मिलता है और उन लोगों से आपस में सहयोग की भावना रखता है, एक टीम का निर्माण होता है। तो इन चीज़ों से बच्चे में समानता आती है, अभिभावकों का सहयोग लेना। पेरेंट्स को कोई भी ऐसी चीज़ बच्चे को नहीं बोलनी चाहिए जिससे उसके मन में कोई भी ऐसी गलत चीज़ आए, उसके मन में भेदभाव वाली फीलिंग्स पैदा हो। तो जो पीटीए मीटिंग है, पीटीए मीटिंग में शिक्षकों को अभिभावकों से इस बारे में बात करनी चाहिए। विचारों को बढ़ावा देना, यानी कि बच्चे के जो मौलिक विचार होते हैं उनको हमेशा बढ़ावा देना चाहिए। क्रियाकलापों का आयोजन को करिकुलर एक्टिविटीज इसीलिए आजकल सबसे ज्यादा होती है। एनसीएफ में यही बोला गया कि को करिकुलर एक्टिविटीज होनी चाहिए जिससे कि बच्चों में सामुदायिक भावना का विकास हो सके। समूह में शिक्षा प्रदान करके, जैसे चार बच्चों या पाँच बच्चों का कोई ग्रुप बना दिया, उन पाँच बच्चों को कोई एक्टिविटी दे दी, तो उससे क्या होगा, वो लोग एक दूसरे के साथ काम करेंगे तो आपस में उनकी सहयोग की भावना का विकास होगा। तो ये एक यही एक टॉपिक है समानता के लिए शिक्षा, इसमें कुछ बहुत ज़्यादा है नहीं तो क्वेश्चन इसी तरीके से आएगा। समावेशी शिक्षा से क्वेश्चन आ सकता है एंड जो आ, मैंने आपको बताया कि स्त्री शिक्षा से कौन सा अनुच्छेद से ये लिया गया है, कौन से आर्टिकल से, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यही टॉपिक में ध्यान देने वाली बातें हैं। तो आज का टॉपिक ये टॉपिक यहीं पे क्लोज होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching and best of luck for your exams. Confuse मत होना, सारी चीजें एक के साथ कोरिलेटेड है।